आप अपने इलाके में कोई भी गरिब परिवार अगर पक्के घर में नहीं रह रहा है तो जांकर के बताना कि मोदी जी आये थे आपको पक्का घर देंगे इसकी गरंटी देके गए हैं बताओगे सबको बताओगे मिल करके बताओगे मेरा कोई गड़ी भाई बहन जुगी जोपड़ी में ना रहे इसके लिए मैं दिन रात एक कर रहा हूं साथियों किसान हो पशुपालक हो मचवारे हो इनकी आये बड़े इनका जीवन आसान हो ये भाजपा सरकार की प्रात्विक्ता रही है PM किसान सम्मान निदी से पहली बार देश के करोडों किसानों को सीधा लाब पहुँचा है इस मैंसे पोडिसा के भी 40 लाग किसानों को लाब हुआ है हर किसान के बैंक खाते में भाजपा सरकार ने कम से कम 30,000 रुपिये भेजे हैं आपको आकड़ा याद रहेगा जरा हाद पर करके बताईए आकड़ा याद रहेगा एक किसान को कितने रुपिये पहंचे हैं 30,000 कितने बाजपा सरकार ने पहली बार लागत का डेड़ गुणा मस्पी भी सुनिश्चित किया बाजपा सरकार यहां के धान किसानों से जादा से जादा सरकारी खरीद भी कर रही है 2014 के पहले के 10 सालों में ओडिशा के धान किसानों से 36,000 करोर रुपिये की खरीदी हुई थी यह आकड़े याद रखना जब पहले जो लोग सरकार चलाते थे उन्होंने 36,000 करोर रुपिये का ही धान खरीदा था जबकि हमारी सरकार के 10 साल में ओडिशा के धान किसानों को MSP के रुपिये एक लाख दस हजार करोर रुपिये मिले है अभी जो बजट आया है उसमें भी किसानों की आए बढ़ाने के और खर्च करने के लिए अनेक वीद योजनाएं देश के सामने रखी गई है नेनो यूरिया के बाद अब केंदर सरकार नेनो डिये पी भी किसानों को उपलब्द कराने जा रही है इससे किसान के लागत और कम होगी हमारी सरकार देश के करोड़ों पसुपालकों के लिए भी बहुत बड़ा भ्यान शुरू करने जा रही है बजेट में मच्वारों के लिए भी बहुत बड़ी गोशना की है मत्ष संपदा योजना के तहट मिलने वाली मदद अब और बनाई जाएगी इसका बहुत बड़ा लाब ओड़ी साके मच्वारे सात्यों को भी होगा सात्यों मच्वली पालकों के हीत में जितना काम भाजपा की सरकार ने किया है उतना पहले किसी सरकार ने नहीं किया